Hello everyone and welcome back to modern Padhai. तो मेरा नाम है आमिर और आप सभी के फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल modern Padhai में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले ज्योग्राफी के उस टॉपिक के बारे में जिसे स्टूडेंट्स ने बहुत ज़्यादा हार्ड बना रखा है। हालांकि वो टॉपिक इतना हार्ड है नहीं, और उनके हार्ड बनाने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि उनको एक्चुअली में समझ ही नहीं आता कि ये टॉपिक है क्या और यहाँ से सवाल किस तरीके से और कैसे पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग पूरे तरीके से इससे रिलेटेड हर एक कन्फ्यूजन को दूर करेंगे। जैसे आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि 10 आउट ऑफ 10 इन मैप पॉइंटिंग, तो बिल्कुल सही आपने देखा है। और अगर आप इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपर वे में फॉलो करते हैं, एक एक बात जो मैं बता रहा हूँ उसको अगर आप देखते हैं और जो जो चीज़ें मैं आपको बोल रहा हूँ नोट करने के अलावा आप उस चीज़ को नोट करते हैं अपने कॉपी में, तो ये मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि एक भी मैप पॉइंटिंग का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में मिस नहीं होगा, क्योंकि ये वही सारे पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूँ जिस पॉइंट्स को बेस बना करके एक क्वेश्चन यानी एग्जामिनर क्वेश्चन को सेट करता है। तो नज़रें खुली रखें और कानों को भी चौकन्ना रखें, ठीक है। और कॉपी कलम निकाल लें, जो बातें मैं बोल रहा हूँ उसको आपको नोट करना, बिल्कुल हाँ आपको नोट करना है। अभी भी अगर आप कोढ़ियापंती दिखा रहे हैं तो फिर आपका कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि एग्जाम्स आपके चालू है। मुझे उम्मीद है कि आपका फर्स्ट और सेकंड लैंग्वेज का एग्जाम काफ़ी अच्छा गया होगा और सेकंड लैंग्वेज के बाद ही आपका ज्योग्राफी का एग्जाम होने वाला है। तो ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है मैप पॉइंटिंग से रिलेटेड। इसके अलावा ज्योग्राफी का जो सजेशन होता है वो मैंने ऑलरेडी अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल रखा है। अगर आपने चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या पूरा नाम modern Padhai लिख करके सर्च कर सके टेलीग्राम पे, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने वन शॉर्ट्स वीडियो बना रखे हैं, 3 वन शॉर्ट्स वीडियो है मेरा ज्योग्राफी पे, आप उसको भी देख सकते हैं, वो भी आपके रिविजन करने में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो आते हैं हम लोग आज के टॉपिक पर जो हमारा मैप पॉइंटिंग का बात है। पहले देखो, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर डाल देता हूँ कि अगर आप उन स्टूडेंट्स में से हैं जिनको ये लगता है कि यहाँ पर आपको कोई इस तरह का जड़ी बूटी मिलेगा जिसको घोल करके पी लेने से आपका मैप पॉइंटिंग पूरा का पूरा दिमाग में चला जाएगा या रटा आ जाएगा, तो भाई आपके लिए यहाँ वार्निंग है, आप इस वीडियो को अभी के अभी यहाँ छोड़ के चले जाइए, क्योंकि मैं ऐसा कुछ नहीं बताने वाला, ना मेरे से ऐसा कुछ होगा। वो जो बताते हैं आप जाके देखो यूट्यूब पर इस तरीके का कचरा भरा पड़ा है, पता नहीं वो कौन सा सस्ता नशा करते हैं, रातों रात हंड्रेड में हंड्रेड। मेरे को नहीं पता भाई वो कौन सस्ता नशा कर रहे हैं, मैं वैसे सस्ता नशा नहीं करता हूँ, मेरा नशा बहुत महंगा वाला है और बहुत एनालिसिस करने के बाद में कंटेंट लेकर आता हूँ। आप मेरा कंटेंट जा करके देख लो, तीस तीस मिनट के लेक्चर में जो मैंने बता रखा है ना, ये पूरा ज्योग्राफी के एक चैप्टर को जो मैं तीस मिनट में बता रखा है ना, आप जाके दूसरे कंटेंट से कंपेयर करके रख लो, उन्होंने पूरा का पूरा दस घंटे पे वो सारी चीज़ नहीं पढ़ा रखी है। ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, आप जाकर उसको देख सकते हो, ठीक है। खैर, तो आज हम लोग वापस आते हैं अपना मैप पेंटिंग के जो मेन मुद्दा है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये है मैप, आपको ऐसा ही कुछ मैप आपको एग्जाम में दिया जाएगा, है ना। अब ये देख के कुछ नया तो नहीं लग रहा है, पहला बार तो नहीं देखा है, है ना। अब अगर आपने इसे अभी पहला बार देखा है तो भाई भगवान ही जाने आपका क्या होगा, ठीक है।
खैर, तो ऐसा ही एक मैप दिया जाता है, ये आपका फिजिकल मैप है INDIA का। देखो मैप पॉइंटिंग में आपको सबसे पहला बात याद होना चाहिए कि कौन से स्टेट्स कौन सी जगह पर है। अगर आपको इतना भी याद नहीं है तो मैप पॉइंटिंग में आप फिर कुछ नहीं कर पाओगे। आपको एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए कि भाई ये INDIA का मैप है, तो INDIA का मैप ऊपर कश्मीर है, यहाँ आप थोड़ा सा नीचे उत्तराखंड मिलेगा, यूपी है, इधर राजस्थान है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, तमिलनाडु, चेन्नई। इस तरीके से आपको मालूम होना चाहिए चीज़ें कि जैसे जैसे हम आएंगे कैसे कैसे क्या वे में है। यहाँ से नीचे हम गड़ेंगे तो क्या होगा, यहाँ से उधर जाता है झारखंड है, बंगाल है, उड़ीसा मिलेगा आपको, अरुणाचल प्रदेश मिलेगा। ये सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए। नहीं मालूम है तो बड़ा मेहरबानी, मेरी रिक्वेस्ट है कि ऐसा आप मैप लेके आए और उस मैप में आपके बुक में भी दे रखा है INDIA का मैप, उसको खोले और पूरा स्टेट को अच्छे से एनालिसिस करें कौन सा स्टेट कहाँ पर है। अब हम डायरेक्ट बात करते हैं कि यहाँ से सवाल किस तरीके से आने वाले हैं, ठीक है। सारे पॉइंट्स यहाँ कवर करेंगे। इसके अलावा मैंने 20 जगह प्लेस को चुन रखा है मैप पॉइंटिंग्स के लिए, जो मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा चांसेस उनके आने के, वो मैं डाल दूंगा इंस्टाग्राम चैनल पे इस वीडियो का अपलोड होने के बाद। बट इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि उससे ज़्यादा हेल्प आपका ये वीडियो करेगा। देखिए मेन मुद्दा हमारा क्या है, सवाल आते कैसे यहाँ से। सवाल बड़ा सिंपल आता है। पहला हम लोग चैप्टर का बात करते हैं फिजियोग्राफी ऑफ INDIA का। अब फिजियोग्राफी ऑफ INDIA का अगर मैं आपने मेरा लेक्चर देख रखा होगा उसमें मैंने आपको डिटेल में समझा रखा है हिमालय को पूरे तरीके से खोल करके। अब यहाँ सिंपल सवाल आते हैं, हिमालय में दो तीन तरह के रेंज पाए जाते हैं, काराकोरम रेंज पाया जाता है, जास्कर रेंज पाया जाता है, कैलाश रेंज पाया जाता है। अब वो सिंपली बोलेंगे कि बताओ काराकोरम रेंज कहाँ पर है, वो आपको सिंपली लिख देते हैं। आप सवाल को गौर करोगे तो सवाल को अगर आप गौर करोगे तो वो लिखेंगे काराकोरम रेंज, बट भाई बात एकदम सिंपल है, यहाँ पर उन्होंने लिखा है काराकोरम रेंज, यानी कि वो बोल रहे हैं कि भाई दिखाओ ये जो आपके पास मैप है तो इस मैप में काराकोरम रेंज है कहाँ पर। अब काराकोरम रेंज इस तरीके से यहाँ पर है आपका, अगर आप इसको बनाओगे तो इस तरीके से यहाँ पर ऐसे काराकोरम रेंज आता है, ठीक है। बस आपको यही सिंपली दिखा देना है। अब इसी चीज़ को आपने बहुत ज़्यादा हार्ड बना रखा है, ये हार्ड है नहीं, बिल्कुल आसान सा चीज़ है। देखिए तो यहाँ से आपको बस इतना ही सब पूछा जाता है और कुछ नहीं पूछेगा वो आपसे। दूसरा जो सेट चैप्टर है वो है हमारा water resources of India. Water resources India में यहाँ पर जो पूरा रिसोर्सेज वाटर उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया। पहला तो पार्ट है साउथ रिवर्स आपका, दूसरा आपका नॉर्थ रिवर का पार्ट है। अब कुल मिलाकर के दोनों पार्ट्स को अगर हम जोड़ दें तो आठ रिवर्स के नाम है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपसे एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं। जैसे वो आपसे वहाँ लिख देगा मैं पॉइंटिंग क्वेश्चन गंगा रिवर, तो आपको सिंपली दिखा देना है कि गंगा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है। अब जिस बंदे को ये मालूम हुआ कि गंगा रिवर भाई हिमालय के गंगोत्री के लिए से ओरिजिनेट होती है, वो इसलिए दिखा सकता है क्योंकि आपको पता है कि हिमालय जो है INDIA का टॉप मोस्ट जो ऊपर का पार्ट वहाँ पर हिमालय है। वहाँ पर आप हिमालय के करीब कहीं पर भी दिखा देते हो कि हाँ यहाँ से ओरिजिनेट होता है, आपका सवाल का जवाब वो सही होगा, आपको सही किया जाएगा उसका जवाब, ठीक है। एग्जैक्ट वहाँ पे आप नहीं दिखा सकते हैं कि कहाँ से हो रहा है, बट इतना पता है कि हिमालय का ही एरिया में। अब भाई हिमालय से हो रहा है, आपको बच्चा आसाम में दाग लगाएगा तब तो हो गया, फिर काम खत्म।
ये है बहुत इजी, यहाँ से एकदम इजी क्वेश्चंस बनते हैं आपको रिसोर्सेज ऑफ INDIA से। कावेरी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, गंगा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, आपका गोदावरी कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, यही सारी चीज़ें पूछी जाती है। एंड पॉइंट रिवर का कभी नहीं पूछा जाता है, आप इस बात को अपने दिमाग में डाल लो। जब भी पूछेगा कि रिवर का नाम लिखा है, इसका मतलब है आपको उसका ओरिजिनेशन बता देना है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। आगे आते हैं वाटर रिसोर्सेज में कुछ बातें और है कि इरिगेशन से रिलेटेड वगैरह दे दी है, कैनल सिस्टम से वगैरह बातें दे दी है। तो उसमें एक लास्ट में पॉइंट आता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग होता है तमिलनाडु में, आपको ये बात याद रखना है। वहाँ पे सवाल देगा कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग, यानी कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहाँ हो रहा है वो ये पूछना चाह रहा है, आपको सिंपली तमिलनाडु पॉइंट आउट कर देना है। तो इसके लिए आपको ये मालूम होना चाहिए कि भाई INDIA के मैप में तमिलनाडु है कहाँ पर। अगर आपको वो भी नहीं मालूम है तो क्या करोगे सवाल, अब घंटा सवाल होने वाला आपसे फिर। तो सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट काम वही है आपके लिए, पहले आपको रिकॉग्नाइज करना होगा INDIA के मैप को बहुत अच्छे तरीके से कि कहाँ कहाँ पर सारे स्टेट्स है, और इसके लिए कोई ट्रिक्स है, टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं है, ठीक है, खुद से करना होगा, हर चीज़ के लिए ट्रिक्स नहीं होता है, समझो बात को। आगे देखते हैं क्लाइमेट का हम बात करते हैं। ये जो टॉपिक है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है इन द सेंस, क्योंकि क्लाइमेट यहाँ से थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट टाइप से सवाल बनते हैं। जैसे बात मैं बोल रहा हूँ उनको नोट करो। यहाँ सवाल आपसे पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा मानसून कहाँ होता है, ये पहला बात, ठीक है। दूसरा बात ये पूछेगा आपसे कि बताओ कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पर दो बार मानसून आता है। आप देखोगे साउथ में एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर दो बार मानसून आता है, आप किताब में इसका डिटेल आपको लिखा है। अब जिस बच्चे ने अच्छे से इस चीज़ को पढ़ रखा है वो आराम से ये क्वेश्चन करके आ जाएगा, एकदम आराम से करेगा, ठीक है। दूसरा बात इसमें एक पॉइंट आता है काल बैसाखी, एक इवेंट होता है मानसून के दौरान ही, तो वो कहाँ होता है, ये सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा। और क्या पूछेगा, यही पूछेगा और कुछ नहीं पूछना है, ठीक है। इस तरीके के सवाल यहाँ से बनते हैं। मोस्टली कहाँ बारिश होता है वो पूछा जाएगा आपसे, ये दो तीन टाइप्स का सवाल यहाँ से आपका बनता है। तो जो मैप पॉइंटिंग का क्वेश्चन है वो आपका लॉन्ग क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर कुछ यूनिक टाइप्स का इवेंट हो रहा है वहीं से सवाल आते हैं। यहाँ तक का अभी फिलहाल ऐसा बात है आपका क्लाइमेट का। सॉइल एकदम ईजी है, सॉइल में आप नोट कर लो क्या पूछा था। सॉइल में सबसे पहला बात आप नोट कीजिए, जो आप छह टाइप्स के सॉइल पढ़ रहे हैं, alluvial soil, red soil, black soil, laterite soil, mountain soil, आपसे सिंपली वो लिख देगा सॉइल का नाम। अगर कोई किसी सॉइल का नाम लिखा है आपके मैप पॉइंट के क्वेश्चन में, इसका मतलब आपको बस ये दिखाना है कि ये सॉइल कहाँ पे पाया जाता है, बस सवाल खत्म हो गया आपका। और छः में से एक सॉइल का नाम तो किताब हर साल एग्जाम में आ ही जाता है, तो प्रॉब्लम क्या है इस बात में। अब इस बच्चे अच्छे से पढ़ेगा तो कर ही लेगा, सिंपल है। ये कहाँ पाया जाता है आप अच्छे से कर सकते हो इस चीज़ को, बहुत सिंपल है, तो इसको नोट कर लीजिए। दूसरा अपना नेचुरल वेजिटेशंस का बात करते हैं। नेचुरल वेजिटेशंस में जो आपको पूरा पांच हिस्सा में बांट रखा है, जैसे ग्रीन ट्रॉपिकल रीजन ये है, तो वो आपको याद होना चाहिए कि हर जो पांच रीजन है कौन कौन सा स्टेट में कौन सा रीजन पाया जाता है। अब मोस्टली देखोगे तो आधा से ज़्यादा यानी कि ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से मैप देख के ऐसा लगता है कि सिक्सटी परसेंट जो INDIA का पार्ट है वो ट्रॉपिकल ग्रीन ट्रॉपिकल रीजन से ही कवर है आपका, वहाँ पर ऐसा ही वेजिटेशन पाए जाते हैं, तो काफ़ी ईजी है आपके लिए।
तो जो कम वाला हिस्सा है उस पर ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि जो ज़्यादा है वो नहीं पूछा जाता है। और यहाँ से एक मेन इंपॉर्टेंट जो ज़्यादा पूछ लिया जाता है कभी, चिपोक मूवमेंट, क्योंकि ये इसलिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया कि तो बहुत से स्टूडेंट्स को गौर ही नहीं करते, क्योंकि बुक में ये कहीं पे बीच में हेडिंग्स बना के नहीं लिखा है। साइड में आप देखोगे तो एक इस तरीके का येलो कलर का बॉक्स है बुक में, उसके अंदर ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन ऐड की गई है चिपोक मूवमेंट के रिलेटेड। तो चिपोक मूवमेंट आपका झारखंड में कहीं हुआ था, तो पूछेगा आपसे चिपोक चिपोक मूवमेंट के बारे में, तो आपको बस पॉइंट आउट कर देना है झारखंड के एरिया पर, ठीक है। सिंपल सा बात है, झारखंड के एरिया पर आपको पॉइंट आउट कर देना है, इतना सा काम करना है बस, और कुछ नहीं करना है। दूसरा तो इकोनॉमिक, अच्छा इकोनॉमिक एनवायरनमेंट चैप्टर का नाम नहीं है, गलती से मैंने लिख दिया चैप्टर का नाम में, ये बेसिकली दूसरा पार्ट है आपका। पहला पार्ट में इतना सा पार्ट है, ये आपका सेकंड पार्ट है। और सेकंड पार्ट में जितने सारी चीज़ें हैं सभी आसान है। सेकंड पार्ट में सबसे पहला आपका आता है एग्रीकल्चर इन INDIA. अब एग्रीकल्चर की अगर हम बात करते हैं तो एग्रीकल्चर में हमसे सिंपली ये सवाल पूछा जाता है कि बताइए वीट का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, शुगर केन सबसे ज़्यादा कहाँ प्रोड्यूस होता है, कौन सा स्टेट सेकेंड हाईएस्ट पोजीशन रखता है शुगर केन प्रोड्यूस करने में, ये सारी बातें। अब ये सारी बातें आपको सुन के कुछ तो लग रहा होगा अपनापन ऐसा, क्योंकि ये सारी बात आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो जब आप चैप्टर पढ़ रहे होगे तो आपको सिंपली पता है कि सबसे ज़्यादा टी के प्रोडक्शन कहाँ होता है। अब सबसे ज़्यादा टी का प्रोडक्शन आसाम में होता है, तो आपको सिंपली आसाम में दाग लगा करके पूरा आसाम स्टेट को ही आप पेंसिल से कवर कर दीजिए, वहाँ लिख दीजिए टी प्रोडक्शन हो गया। सिंपल सा चीज़ है, बस इतना ही करना है उसमें और कुछ नहीं करना आपका, यही चीज़ है। अब यहाँ से देखो मोस्टली कौन कौन से क्रॉप्स करे पूछा जाता है, वो थोड़ा सा हम अब थोड़ा सा आपको हेल्प कर देते हैं। मोस्टली कौन कौन सा पूछा जाता है, तो मोस्टली इसमें मोस्टली अगर एग्रीकल्चर का चैप्टर आप गौर करोगे तो मोस्टली आपसे एक तो वीट पूछा जाता है, ठीक है। वीट के बाद आपसे यहाँ पर टी है, सॉरी टी हो गया आपका, टी के बाद आप कॉमा दीजिए कॉफ़ी, कॉफ़ी के बाद अगर हम तीसरा बात करते हैं वीट टी कॉफ़ी, राइस का आपसे पूछते हैं, और शुगर केन हो गया। ऐसे शुगर केन नहीं, सॉरी कॉटन है बेसिकली, शुगर केन का बहुत रेयरली पूछा जाता है, बट कॉटन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो वैसे पूछने का वो कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ सिर्फ प्रिडिक्शन कर रहा हूँ, मेरे पास मेरे हाथ में कुछ नहीं, मैंने क्वेश्चन नहीं बनाया, आना क्वेश्चन बना ला मेरा रिश्तेदार का वो आके मुझे बताएगा, ठीक है, ऐसा मामला है। मैं बस प्रिडिक्शन कर रहा हूँ, जो प्रिडिक्शन कर रहा हूँ वो एक डाटा के बेसिस पर कर रहा हूँ। मुझे पता है कि इस तरह के क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, उसी मोड में ये सारा आपको बात बता रहा हूँ, कोई हवा में बात ही नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर आकर के। लोग करते हैं वो अलग बात है। वीट, टी, कॉफ़ी, राइस और कॉटन, ये पांच आदमी हैं जो मोस्टली एग्जामिनर का बहुत पसंदीदा चीज़ है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इनका प्रोडक्शंस में हमारा कंट्री कहीं ना कहीं बहुत आगे है, इसलिए जब बात अपनी कंट्री को तो उसी चीज़ को ना बोला जाएगा जिसमें हम आगे, सिंपल सा बात है। तो ये पांच ऐसे आदमी हैं जिनका ज़्यादा पूछते हैं, तो आप इनको देख लेना अच्छे से कहाँ पर है। मैं यहाँ अब इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अभी अगर मैं बता देता हूँ तो आप वो काम करोगे नहीं। आप ये चीज़ नोट करो, मैप खोलो, मैप में बुक में अगर याद है कोई कॉफ़ी प्रोडक्शन ज़्यादा कहाँ है तो मैप उस जगह को पॉइंट करो, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है। क्योंकि अल्टीमेटली एग्ज़ाम आपको देना, मुझे नहीं देना जा करके। अगर मुझे देना होता तो मैं ये काम करता, जब मुझे देना रहा था तो मैं यह काम कर रहा था। और जब मैंने एग्ज़ाम दिया था ज्योग्राफी का तो मेरे टेन आउट ऑफ टेन थे पूरे के पूरे, मैप पॉइंटिंग में, है ना। कॉपी मैंने देखा नहीं, लेकिन हाँ मैं टेन आउट ऑफ टेन पूरा हंड्रेड परसेंट सही करके आया था और मैंने पूरा यही प्रोसीजर फॉलो किया था। मैंने किसी भी कोई भी अलग तरीके से मैप पॉइंटिंग की प्रैक्टिस की ही नहीं थी। मैंने मैंने पूरा का पूरा किताब अच्छे से पढ़ रखा था, पूरा किताब ही रट लिया था मैंने। और उसके बाद मैंने एनालिसिस किया तो समझ में आता है कि जो चीज़ ऑलरेडी बुक में इन्फॉर्मेशन है वही मैप पॉइंटिंग में पूछा जा रहा है। और इसी को स्टूडेंट्स क्या कहते हैं, अलग से एक हर्डल्स क्रिएट करके रख दिया इससे रिलेटेड। ये बस कुछ नहीं है, एक हर्डल क्रिएट किया हुआ, अपने तरफ से हवा क्रिएट कर दिया है कि इतना ज़्यादा हार्ड है। कुछ हार्ड नहीं है ये, बस आपका मन का भ्रम है। अगला चैप्टर में आते हैं हम लोग, इंडस्ट्रीज इन INDIA। अब चैप्टर में है इंडस्ट्रीज। अब इंडस्ट्रीज हमारे INDIA में बहुत टाइप्स के इंडस्ट्रीज है और पूरे INDIA में बहुत तरीके से फैले हुए इंडस्ट्रीज। यहाँ से मेनली जो सवाल पूछने का उनका अंदाज है मैं वो आपको बताता हूँ। एक चीज़ तो मैंने आपको लिख रखा है कि Manchester of South India. Manchester एक जगह है आपका लंदन में कहीं, वो कॉटन के प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा फेमस है। वहाँ मतलब बहुत बढ़िया किस्म का कॉटन प्रोड्यूस किया जाता है। ठीक उसी लेवल का कॉटन और बहुत हेवी क्वांटिटी में हमारे साउथ में एक जगह है तमिलनाडु में, एक सिटी है कोयम्बटूर। इसका नाम आपने सुन जरूर रखा होगा, कोयम्बटूर सुना होगा, बहुत फेमस जगह है। तमिलनाडु में एक जगह है कोयम्बटूर, वहाँ पे उसी लेवल की प्रोडक्शन होता है कॉटन का आपका, ठीक है। इसलिए उनको इसको बोला जाता है आपका मैनचेस्टर ऑफ साउथ INDIA। ये चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है आपसे, इसलिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया इस बात को। इसके अलावा यहाँ इनका सवाल पूछने का ढंग ऐसा है, ये ऐसे सवाल पूछते हैं, एस्टन, ऐसे सवाल पूछ लेंगे आपका, एस्टन स्टील इंडस्ट्री। अब लो हो गया कहानी खत्म यहीं पे आपका। लगे ये क्या है, तो सिंपल आपको डिनोट देखो, यहाँ पर आपको सवाल में हिंट देगा, वो बोल रहा है एस्टन स्टील इंडस्ट्रीज। हाँ एक मिनट, तो एस्टन स्टील इंडस्ट्रीज मतलब INDIA का ईस्टर्न पार्ट में स्टील इंडस्ट्रीज कौन सा है। अब INDIA के मैप को हम लोग देखते हैं, ये नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, इधर वेस्ट हो गया, ईस्ट हो गया, ईस्ट हो गया आपका। तो ईस्टर्न मतलब ये इतना रीजन जो हमारा है, ये ईस्टर्न का बात कर, देख लो इतना सा रीजन है। अब ईस्टर्न पार्ट में हमारा खुद का स्टेट भी आता है जो कि वेस्ट बंगाल है। वेस्ट बंगाल के बगल में आप आओगे तो झारखंड भी है थोड़ा सा। तो ये एरिया हमारा आपका ईस्टर्न पार्ट हो गया और ये हमारा हो गया वेस्टर्न पार्ट यानी गुजरात में। तो आपको क्या करना है, बुक में आप बुक खोलिए, चार तरह इंडस्ट्रीज मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको याद होना चाहिए। पहला स्टील इंडस्ट्री लिखिए, पहला स्टील इंडस्ट्री, दूसरा टेक्सटाइल इंडस्ट्री, तीसरा पेट्रोलियम इंडस्ट्री और चौथा आपका कॉटन इंडस्ट्री। ये चार क्या बोले, steel industry, textile industry, cotton industry और पेट्रोलियम इंडस्ट्री। ये चार इंडस्ट्री आप निकालिए, चारों निकालिए हर जगह का, ईस्ट का भी, ईस्ट का भी, वेस्ट का भी, नॉर्थ का, साउथ का, चार जगह में निकालिए। देखो ऊपर साउथ में आप जाओगे तो ऐसा नहीं कि यहाँ कश्मीर में चले जाना ढूंढने के लिए, कश्मीर में नहीं मिलेगा, यहाँ मिलेगा, यूपी साइड या दिल्ली साइड में आपको यहाँ, ये भी साउथ का ही पार्ट है आपका। इन यहाँ मत ढूंढना, वहाँ कोई फैक्ट्री नहीं मिलने वाला, हाँ वहाँ कुछ और मिलता है। खैर समझ रहे हो, वही बोल रहा हूँ, वहाँ कुछ और मिलता आपका। तो वहाँ आप बस इतना काम करो, आपका ये कहानी खत्म हो जाएगा। और ये एक चीज़ है ध्यान रखना, ठीक है, वो कभी इंडस्ट्री का नाम देके नहीं पूछता इस चैप्टर से, क्योंकि भाई बच्चा कितना याद करेगा, उसको बहुत सारी चीज़ें याद करनी। अब बहुत सारे इंडस्ट्रीज है, वो आपसे सिंपली ऐसे ही सवाल पूछ, बताओ eastern steel industry, western steel industry, या फिर आपको ऐसा सवाल दे देगा नॉर्थ ईस्ट टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ऐसा सवाल पूछेगा आपसे, ये बताना है। और ये तो एक स्पेशल आदमी है, तो वीआईपी लोग हैं, उनको एक्स्ट्रा फोकस करना है। इतना क्लियर हुआ यहाँ तक बात, कैसे सवाल आ रहा है आपके। आगे बढ़ाते हैं कहानी को। आगे पॉपुलेशन इन INDIA के बारे में बात करते हैं हम लोग। तो पॉपुलेशन जो है इसमें आपको तीन चार बातें ध्यान रखनी। पहला, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कौन सा स्टेट में, जो कि हमारा यूपी है। पूरा अगर INDIA का बात करते हैं तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यूपी में ही है। तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग यूपी सबसे बड़ा स्टेट हो जाता है हमारा। According to population UP is the largest state, but according to area Rajasthan is the largest state. UP सबसे ज़्यादा बड़ा स्टेट हो गया पॉपुलेशन के मामले में, और राजस्थान सबसे बड़ा स्टेट हो जाता है आपका एरिया के मामले में। ये दो चीज़ हो गई आपकी, याद रखना। तो सवाल में ध्यान दीजिएगा, आपसे उसने पॉपुलेशन के रिलेटेड सवाल बोला है, एरिया के रिलेटेड सवाल पूछा है, एक तरह का सवाल ये बनता है। दूसरा इसका उल्टा जस्ट पूछे पूछेगा आपसे कि सबसे कम आबादी कहाँ पर है और सबसे कम एरिया किसका है। तो सबसे कम आबादी कहाँ पर है वो मुझे याद नहीं आ रहा है, बट सबसे कम एरिया की अगर हम बात करते हैं तो वो गोवा स्टेट है आपका। गोवा स्टेट हमारे INDIA का ऐसा स्टेट है जिसका एरिया पूरे INDIA सबसे कम है। तो ये एक हो गया आपका, यहाँ से सिंपली ऐसा सवाल आता है और कुछ सवाल नहीं आता यहाँ से, बस इतना ही सवाल है यहाँ से। कहाँ सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, कहाँ सबसे कम पॉपुलेशन है, किसका एरिया सबसे ज़्यादा है, किसका एरिया सबसे कम है। लास्ट का हम बात करते हैं ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड। तो ट्रांसपोर्ट का जो मामला है यहाँ रियली ही सवाल पूछा जाता है, अभी तक मैंने देखा नहीं ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड, एक से दो क्वेश्चंस मुझे मिले हैं ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड आपका। तो ट्रांसपोर्ट से सिंपली क्वेश्चन यही फॉर्म होता है, कहाँ किस तरीके का ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है। जैसे ट्रांसपोर्टेशन का वहाँ आपका तीन मीडियम्स दे रखे हैं, है ना, तीन मीडियम्स है, बाई एयर भी है, बाई ट्रेन है और बाई वाटर है। तो इस पर आप सबसे ज़्यादा फोकस करो बाई वाटर के ऊपर, क्योंकि बाई वाटर अगर आप जाओगे तो गुजरात की तरफ आपको बहुत सारा हार्बर्स मिलेंगे, आपके बंदरगाह वगैरह है गुजरात के एंड में और हमारे बंगाल के एंड में भी है। तो फोकस करो दो स्टेट पर, एक बंगाल और एक गुजरात। आप ये फोकस करो कि बंगाल पे कौन कौन से हार्बर्स यानी कि बंदरगाह है और गुजरात में कौन कौन से हार्बर्स आपके मौजूद है, बंदरगाह है, जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप बना के रखे हुए हैं। जैसे हमारा पोरबंदरगाह आप ले लो, ठीक है, यहाँ पर हल्दिया बंदरगाह आप ले सकते हो, आपका हल्दी हार्बर है हमारा वेस्ट बंगाल में। तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछे जाएगी, हल्दिया पोर्ट कहाँ पर है, पोरबंदर पोर्ट कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें। तो दो ही स्टेट फोकस कीजिए आप ट्रांसपोर्ट वाले चैप्टर में, एक वेस्ट बंगाल और एक गुजरात, बस, क्योंकि ये दो मेन है हमारे लिए जो मोस्टली हमारा INDIA को पूरा इंटरनेशनल लेवल पर कनेक्ट करते हैं। इसके अलावा साउथ में भी है, नीचे भी आप जाएंगे तो कर्नाटका है और महाराष्ट्र वगैरह है, उधर से आपका अरुणाचल प्रदेश है, बहुत सारी चीज़ें, विशाखापट्टनम है सिटी, ये सारी जगह पर भी है। बट मोस्टली जो क्वेश्चंस पूछने का उनका जो वे है वो वेस्ट बंगाल और गुजरात है। तो आप इन दो बातों पर फोकस कीजिएगा।
तो इतना सारा बात मेरा सुन करके आपको क्या लगता है, क्या सवाल भारी आ रहा होगा एग्जाम में? बिल्कुल नहीं। मुझे उम्मीद है कि अब तक आपको जो, जो टेंशन था मैप पॉइंटिंग से रिलेटेड ये बिल्कुल कम हो गया होगा और आपको भी थोड़ा अच्छा फील हो रहा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए, हो सकता है उनका थोड़ा भला हो जाए ना, दूसरों की हेल्प कीजिए, आपका भी हेल्प होगा। तो मुझे ये लगता है कि इसमें मैंने किसी भी तरह का पॉइंट मिस किया है, सारा पॉइंट मैंने कवर कर रखा है। हाँ, जैसे ही चैनल वीडियो अपलोड होगा आपका, उसके आधे घंटे के बाद ही मैं Telegram channel पे वो ट्वेंटी आपका प्लेस डाल दूंगा, ठीक है। और साथ में मतलब वो पूरा ऐसे ही डाल दूंगा, मतलब ट्वेंटी प्लेस के नाम सेपरेटली डाल देंगे पहले और उसके बाद मैप पर उसको पॉइंट करके भी डाल दिया जाएगा आपके लिए, सही है, ठीक है। अब मैप पॉइंट तो एक बात याद आता है कि आप अगर फिजियोग्राफी ऑफ INDIA में जाते हैं तो आपको अगर याद होगा तो मैंने लेक्चर में आपको दो चीज़ बताई थी, एक टेन डिग्री चैनल बताया था आपको, ठीक है, टेन डिग्री चैनल, टेन डिग्री चैनल, और एक आपको बताया था सेवन डिग्री चैनल। तो टेन डिग्री चैनल तो आपका यहाँ पर है अंडमान निकोबार की तरफ। आप INDIA का मैप देखोगे तो इस तरफ हमको मिलता है, इस तरफ हमको चैनल मिलता है, ये सेवन डिग्री चैनल होता है, और इस तरफ हमारा एक चैनल मिलता है, ये होता है टेन डिग्री चैनल्स। तो ये सवाल भी मैंने देखे हैं जो पूछे जाते हैं आपके, ठीक है। बाकी तो आपको हम मैप पॉइंटिंग में मिल ही जाएंगे। इसके अलावा और दो तीन पॉइंट्स अगर ऐड करते हैं एक्स्ट्रा, तो एक आप यहाँ डाल सकते हैं, ये डाल सकते हैं गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार आप ले लीजिए। दूसरा आप ले लीजिए गल्फ ऑफ कच्छ, ये आपको यहाँ पर नीचे मिल जाते हैं एरिया श्रीलंका और INDIA के बीच में, गल्फ ऑफ मन्नार और गल्फ ऑफ कच्छ, ये दो भी आप पॉइंट्स ऐड कर लें, थोड़ा सा एडिशनल पॉइंट्स है, ठीक है। बस इतना ही बात है इसमें। तो होपफुली मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है और पढ़ाई कर करिए अच्छे से, ठीक है, टेंशन मत ले और उन उस सारी चीज़ों से वीडियो से दूर रखिए जो मैंने शुरू में बोला था, उनसे दूर रखिए जो सस्ता नशा करते हैं, ठीक है, क्योंकि रातों रात भैया कुछ होने वाला नहीं है। आपने साल भर पढ़ाई नहीं की, आप सोचेगा मैं एक रात में कुछ कर लूँ, तो भाई जिसने साल भर पढ़ाई की है फिर उसका क्या, ये इनजस्टिस है टोटली, और नेचर इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती है। तो आपके साथ भी ऐसा मामला कुछ नहीं होने वाला। उसके लिए एक ही चीज़ है, कोई चमत्कार तो वो हो सकता है, लेकिन फिर लेकिन नेचर इनजस्टिस को सपोर्ट नहीं करती है। तो अगर आप उस तरह के वीडियो देख रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं देखने का, दूर रहिए। मैंने देखा है इसलिए बता रहा हूँ, वीडियो देखा तो भाई इतना फालतू फालतू बात बता रहा था, मतलब क्या बोला, ऐसा लगा रखा है हंड्रेड में हंड्रेड लगी एक ही रात में, अरे बाप रे, आई हैव नो वर्ड्स, मतलब उनके लिए तो कोई लफ्ज़ ही नहीं मेरे लिए कुछ बोलने के लिए। फिलहाल हमें जो बोलना था वो हम बोल दिए हैं। अब इसके आगे आपका काम है कि जो मैंने इन्फॉर्मेशन आपको बताया है उसको आपने कितने अच्छे तरीके से नोट किया है, ठीक है, क्योंकि हर एक बात जो मैंने इस वीडियो में बोला है सब इंपॉर्टेंट। अगर आपने हर एक बात को अच्छे से सुना है, अच्छे से उसको नोट करके कॉपी में उतारा है, तो टेन आउट ऑफ टेन आपका मैप पॉइंटिंग में आना कन्फर्म है, ठीक है। चलिए आपका ज़्यादा टाइम और नहीं लेते हैं, हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक आप पढ़ाई करते रहें। ऑल द वेरी बेस्ट। चलिए।